नमस्कार, ये तस्वीरें आप देख सकते हैं करनाल model Town की है, जहां पर भारी POLICE FORCE जो है पहुंची हुई है। ये अ, बताया ये जा रहा है कि जिस तरीके से नगर निगम का अ, जो है डोमिनेशन दस्ता जो है वो सुबह पहुंचता है, लेकिन एक अवैध निर्माण पर कार्रवाई नहीं हो पाती है, बीच में ही रोकनी पड़ती है, जिसके बाद अब तमाम POLICE FORCE जो है वो पहुंची है, नगर निगम की टीम भी पहुंची है। आपको बता दें ये अवैध निर्माण जो है वो कंस्ट्रक्शन साइट एक घर जो है उसके आगे किया गया है, जिसको लेकर नोटिस भी जो है वो जारी किया हुआ है, वहां पर नोटिस भी लगाया गया है। लेकिन जैसे ही आज नगर निगम की टीम यहां पर पहुंचती है, यहां पर जो है, अ, जो है हंगामा होता है और जो बताया जा रहा है कि किसी भी तरीके से यहाँ पर जो ये आगे का कंस्ट्रक्शन अगर, अगर आप देखेंगे तो टीन के जो ये शेडिंग लगाई गई है इसको नहीं हटाने दिया जाता है और खाली हाथ जो है नगर निगम की टीम को रोकना पड़ता है। हालांकि उस वक्त भी पुलिस की टीमों को बुलाया गया था, दुर्गा शक्ति की टीम भी पहुंची थी। अब आपको बता दें कि फिर से, फिर से नगर निगम जो है वो यहाँ पहुंचा है और आपको बता दें कि इस अवैध निर्माण को लेकर कहीं ना कहीं काफ़ी समय से जो है शिकायतें मिल रही थी। अब बताया ये जा रहा है कि अब जो है यहाँ पर ड्यूटी मजिस्ट्रेट पहुंचे हैं, आप देख सकते हैं घरौंडा एसडीएम है वो यहाँ पर पहुंची हैं और अब इस अवैध निर्माण पर फिर से लगभग दो से तीन घंटों बाद जो है फिर से कार्रवाई के लिए नगर निगम का डोमिनेशन जो दस्ता है वो यहाँ पर पहुंचा है। लेकिन आपको बता दें कि अब जिस तरीके से ये कार्रवाई की जा रही है, सुबह ऐसी कार्रवाई नहीं होती है, रोक दिया जाता है, पुलिस तक को रोक दिया जाता है, नगर निगम के जो अफसर कर्मचारी पहुंचे थे उनको भी रोक दिया जाता है और यहाँ तक कि मीडिया तक को भी रोका जा रहा था। किसी भी तरीके से यहाँ पर आगे अड़कर जो है JCB आप देख तो सकते हैं इसे नहीं चलाने दिया जा रहा था और साफ तौर पर जो नगर निगम के अफसर उनसे उनकी तरफ से भी कहा जा रहा था अगर खुद जो है वो ये, अ, पूरा का पूरा जो निर्माण है इसको हटा ले तो JCB चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हालांकि अब उसी को आप देख सकते हैं कि हटाया जा रहा है, शायद वो खुद हटा रहे हैं जिनका भी ये निर्माण है। आप देख सकते हैं कि दो सौ इक्कीस नंबर ये मकान है, कंस्ट्रक्शन साइट है, जो मकान बनाने का काम यहाँ पर चल रहा है। और आप देख सकते हैं model Town का ये इलाका जहां पर अक्सर शिकायतें मिलती हैं अवैध निर्माण की, आज एक जो है एक बड़ी, अ, कोठी पर ये कार्यवाही अब जाकर की जा रही है। कई समय से बताया जा रहा है इसको हटाने की मांग की जा रही थी, क्योंकि बिल्कुल, अ, जो है सड़क के आप देखेंगे कि आगे तक जो है ये टीन के एक दरवाजा शेड जैसा जो है लगाया गया है, लेकिन अब इसको हटाकर अंदर लेकर जाया जा रहा है। जब POLICE FORCE पहुंचती है, नगर निगम की टीमें पहुंचती है, अफसर पहुंचते हैं, एसडीएम पहुंचते हैं और उसके साथ साथ जो है सेक्टर, अ, तेरह चौकी इंचार्ज पहुंचते हैं, यानी कि पुलिस दल बल के साथ जब पहुंची है, जब जाकर इस कार्रवाई को कर पा रही है। ऐसे में अपने आप में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि करनाल सीएम सिटी है और यहाँ पर अवैध निर्माण को हटाना कितना ज्यादा मुश्किल हो सकता है कि एक बार नगर निगम के जो दस्ता यहाँ पर पहुंचा था उसको खाली हाथ तक लौटना पड़ता है। अब देखिए, अब जाकर कार्रवाई हो रही है, अब जाकर जो है यहाँ पर कोई एक्शन जो है वो लिया गया है, क्योंकि दिन भर से जो है ये खबरें किस तरीके से सामने आ रही थी, ये मैसेज सामने आ रही थी कि जो है नगर निगम को मुंह की खानी पड़ी है और वापस जाना पड़ा, जिसके बाद लगभग दो से तीन घंटे बाद जो है नगर निगम की टीमें फिर से पहुंची, जो है ड्यूटी मजिस्ट्रेट पहुंचते हैं, पुलिस अफसर पहुंचते हैं, तब जाकर कार्यवाही जो है वो संभव हो, हो पाती है।
ये।
ऐसे में आप लोगों से अपील है, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हालांकि अगर इसकी जगह कोई अवैध कॉलोनी में कोई छोटा मकान होता तो शायद वो उसी वक्त तोड़ दिया जाता, लेकिन एक ये बड़ी कोठी है, पोश इलाका है, model Town, जहां पर यह निर्माण चल रहा था और कई दिनों से शिकायतों के बावजूद इस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही थी और अब जाकर जो है इस पर कार्रवाई की जा सकी है जब बहुत ज़्यादा POLICE FORCE यहाँ पर पहुंची है। अब देखिए, अब टीन के जो शेड हैं उनको हटाकर जो है यहाँ से लिया जा लेकर जाया जा रहा है, अंदर ही लेकर जाया जा रहा है। और ऐसे में अब जो है तमाम जो है लोग भी यहाँ पर पहुंचे हैं और ऐसे में फिर से यही सवाल खड़ा होता है कि आखिर जो है किस तरीके से जो कब्जा जिन्होंने किया हुआ है या फिर जो भी मकान बनाने के लिए, कोठी बनाने के लिए आगे की तरफ शेड लगाया गया, अगर जो है नोटिस जारी होने के बावजूद भी उसको हटाया क्यों नहीं जा रहा था। तो अपील है इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तस्वीरें हरियाणा के करनाल से, करनाल के model Town इलाके से आपको दिखा रहे हैं। मैं आरती राणा से अमन ग्रोवर के साथ करनाल से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।